वेलकम टो केंगाईज दोस्तों कैसे हैं आप लोग आज आपनों के लिए एक और बहुत ही जब्रदर डिवाइस लेके आया हूँ शाओमी की तरफ से रेड्मी नोट 10 अन्बॉक्स केंगे साथ साथ आपको कम्प्लीट रिव्यू भी इसी वीडियो में आगे मिल जाएगा आपको वीडियो आपने पूरी देखनी है इस डिवाइस की एक खाज बात ये भी है के इसके अंदर 3-air की वारन्टी आ रहे है हां यह सारे जो डिस्ट्ब्यूटर हैं वो सब वारन्टी 3-air की नहीं देते मगर यहाँ पर जो हमें वारन्टी मिली है स्मार्ट लिंक की तरफ से मिली है 3-air की वारन्टी box के back side पर हम देखें तो यहाँ पर MI का warranty card भी अंदर मौझूद है और front के उपर जो है वो smart link का warranty card जो sticker है वो भी यहाँ पर मौझूद है हम यह देखने हैं यह variant जो है वो 4GB, 128GB का variant यहाँ पर मौझूद है तो बागी बादे करते हैं बाद में और हम कर लेते हैं पहले box को unwrap और देखते हैं के हमारी device कैसी है टेक्नो spark 7 pro की वीडियो भी चैनल के उपर मौझूद है अगर अभी तक आपने नहीं देखिए तो description में link मौझूद है आप वहाँ से देख सकते हैं बहुत अच्छी device है बिल्कुल value for money है आपको ज़रूर देखनी चाहिए अच्छा एक बात जो है वो हमेशे की तरह MI के जो भी आप phone लेंगे उसके अंदर आपको जो इसकी packing मिलेगी वो double wrap हुआ वाँ होगा phone अच्छा जी तो यहाँ पर हम इसके warranty card को कर लेते हैं site और क्योंकि यहाँ पर यह sticker मुझे भी निकालना होगा three year warranty वाला तो box को भी हम site कर देते हैं अगर आपको इस device के मुतालिक कोई भी सवाल हो जहन में या कोई भी आपकी confusion हो तो आप comment के अंदर पूर सकते हैं इसके इलावा भी कोई device अगर आप चाहते हैं कि आपकी range के साफ से कौन सी device आपके लिए suitable रहेगी तो वह भी आप comment के अंदर पूर सकते हैं तो यह हमारी device के front के उपर भी कुछ highlight feature है 6.4 inches का super HD display है और 33 watt की fast charging आप पर सपोर्टेड snack dragon 678 का है और 48 megapixel का quad camera setup यहां पर देखने को मेंगेगा बॉक्स को भी एक नदर देख लेते हैं बट रैड्मी है तो बॉक्स के अंदर जो है वो ज्यादा चीज़ें तो provide नहीं की गई होंगी तो यहां पर हम जल्दी से देख लेते हैं यह सिम टूल आ गया और यहां पर इसका यह जैले पाउज है यहां पर side mountain fingerprint दिया गया है और अभी मैं आपको device के अंदर भी दिखा देता हूं back से कुछ इस तरह का है खैर और कुछ इसके लावा paperwork है इसकी booklet बगरा है और इसको फि charging का setup दिया गया है तो यहां पर एकिनना फार्स चार्जर हमें provide किया गया होगा चार्जर जो है वह मुझे काफी अच्छा लग रहा है और काफी सॉलिड चार्जर है और जिहां यह बिल्कुल फार्स चार्जर है क्योंकि फार्स चार्जिंग की सपोर्ट भी दी गई है को अलग से purchase करना पड़ेगा तो फाइनली डिवाइस का हम देख लेते हैं कि फर्स लुक कैसा होने वाला है ओ माइगाट बहुत ही जबरदस्त डिवाइस लग रही है तो दोस्तों यह है इस डिवाइस का फर्स लुक जो के इंतहाई खुबसूरत डिवाइस है और खास और लुक दे रही है और यह प्राइम लुक के साथ साथ इसकी quality पी अच्छी होगी क्योंके शाओमी के जो सैट है वह कफे अच्छी quality को maintain रखते हैं अच्छा हम साइट पर साइट देख लेते हैं तो यहां पर हमें SIM स्लोट दी गई है और यहां पर आप दो SIM और एक मेमोरी काड़ लगा सकते हैं 108 GB इसकी अपनी इंटर्नल मेमोरी है पिर भी आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं अदर साइट पर हम देखे तो यहां पर हमें वॉल्यूम की दी गई है और वॉल्यूम की के साथ ही यहां पर हमें साइट बांट्रेंट फिंगर्प्रिंट भी देखने को मिल रहा है और यही साइट बांट्रेंट फिंगर्प्रिंट जो है यही इसका पाउर बटन भी है फिंगर्प्रिंट सेंसर विससे रियर बांट् और माइक यहां पर देखने को मिल रहा है और उसी के साहसात tant hart three three-point five mm का यहांपफ जैक लगए गा और निदा की तरफ देखें तो У्ह लोग्ती तरफ यहां पर हमें आटौप की तरफ देखने ज़गूरे हैं और उसी का साथ यहां पर वीडियो चला के भी sound को चेक कर लेते हैं camera setup यहाँ पर देख लेते हैं हमें यहाँ पर quad camera setup देखने को मिल रहा है back side के उपर यहाँ पर हमें LED flashlight दी गई है और उसी के साथ यहाँ पर जो main camera है वो 48 MP का यहाँ पर main camera दिया गया है उसी के साथ 8 MP का ultra wide camera है 2 MP का micro camera और 2 MP का depth sensor यहाँ पर दिया गया है नीचे की जाने पर हम देखें तो यहाँ पर Redmi की branding ही गई है और उसी के अधर जाने पर हम देखें तो यहाँ पर Xiaomi communication co limited लिखा गया है और designed by Redmi यहाँ पर mention किया गया है और front की बात की जाए तो यहाँ पर कोई water drop notch देखने को नहीं मिलती है यहाँ पर punch hole display लगाया गया है और front के उपर 13 MP का camera प्रवाइट किया गया है front और rear दोनों camera's की मजीद detail आपको sample के साथ इसी वीडियो के अंदर आगे मिल जाएगी मजीद specification की बात करे तो यहाँ पर Android 11 हमें प्रवाइट किया गया है और UI 12 प्रवाइट किया गया है जबकि इसकी जो मुबाइल का weight है वो 178 gram weight है काफी light weight है device का प्रोसेसर की बात करें तो octa core 2.2 gigahertz प्रोसेसर यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है और उसी के साथ snapdragon 678 यहाँ पर हमें प्रोवाइट किया गया है camera setup देखा जाए तो यहाँ पर soft camera setup हमें देखने को मिलता है जिसने जो main camera है वो 48 megapixel का यहाँ पर main camera दिया गया है और उसी के साथ ultra wide यहाँ पर 8 megapixelこgoing 2 megapixel macro camera दिया गया है और 2 megapixel दप camera दिया गया है डिस्प्ले इस मोबाइल का हाइलाइट होने वाला है सुपर और मोड यानि के फुल HD डिस्प्ले यहाँ पर देखने को मिल रहा है और निट्स के बाद कीज़े तो यह साड़े 400 से 1100 तक की निट्स पर जा सकता है मतलब मैं समझाता हूँ यहाँ पर अगर हम इसके ब्राइटनेस को बढ़ाते हैं तो इसकी ब्राइटनेस काफी जादा बढ़ जाती है डे लाइट के अंदर आपको इसमें कोई परिशानी नहीं होने वाली यहाँ पर एविन इतनी हाइलाइट हो गए होगी है कि आपको कुछ नजर भी नहीं हा रहा होगा मोबाइल का साइज 6.44 इंचेज है और इसकी रेजोलुशन 1080 x 2400 की इसकी रेजोलुशन है 5000 mh की बड़ी बैटरी के साथ यहाँ पे 33 वाट की फास्ट चारजिंग प्रोवाइड की गई है मजीद यहाँ पर डिवाइस के अंदर कुछ और भी फीचर्ज दिये गया हैं काफी अच्छे बट अभी हम इसके कैमरा की तरफ चलते हैं यहाँ पर यहाँ पर आपको काफी फीचर्ज जो है वो इसके अंदर मिल जाएंगे हम यहाँ पर इसका रिजल्ट देख लेते हैं आपके सामने हैं इसका रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छी डिटेल प्रोवाइट कर रहा है यह और कलर की शार्पनेज भी जाएंगे जा जो है वो बहुत अच्छी दिखा रहा है 48 मेगा पिक्सल का यह कैमरा है और इंडूर के अंदर कर रिजल्ट आपके सामने हैं यह काफी करीब से पिक्चर ली गई है इसे हम दूर से भी पिक्चर लेंगे आउट्डूर में वो भी इसी वीडियो में आपको आगे मिल जाए है और स्लूब मोशन है इसके अंदर इंडूर में हम एक पॉर्टेट मोड भी लेने की कोशिश करते हैं और ट्राय करते हैं कि पॉर्टेट मोड जो है वो यहां पर क्या रिजल्ट प्रोवाइट कर रहा है केमरा को जाब आप आप उपिन करते हैं तो उसके जो कलर सेचुर है वह काफी अच्छी करी है पॉर्टेट मोड में इसके लावा यहां पर आप देखें तो मोड में हम जाएंगे तो काफी और फीचर जो आपको नजर आते हैं नाइट मोड का 48 मेगा पिक्सल का एक अलग से हां पर आप्शन आपको मिल जाता है शॉर्ट वीडियो स्लो मो और बहुत कुछ अच्छे अब एक नजर जो है हम फ्रंट कैमरे के उपर भी देख लेते हैं इंडूर के अंदर फ्रंट कैमरा कैसा रिजल्ट यहां पर हमें दे रहा है ओके तो यह खल्पन थोड़ी सी ब्लर हो गई और कॉर्प सेंप्ल ले लेते हैं तो यह देखे यहां पर फ्रंट कैमरे से इंडूर के अंदर जो रिजल्ट है वह कफी अच्छा यहां पर देखने को मिल रहा है हमारे को डिटेल देखने को मिल रही है नैच्रल कलर जो है वह यहां पर देखने को हमें मिल रहा है क्योंकि अक्सरियत याई कैमरा होते हैं औ और बेक साट से भी बट एक्चुल जोसका रिजल्ट आना है वह आउट्डोर में आना है और आउट्डोर के अंदर आपको और नाइट का रिजल्ट भी मिलेगा और अधे कभी आपको रिजल्ट मिल जाएगा अच्छा एक चीज़ और मैं मेंशन करना भूल गया हैं यहां प तो यह था डिवाइस के स्पीकर्स का रिजल्ट और अब हम चलते हैं आउट्डोर उसके कैमरा उसको मजीद चेक करते हैं तो यह इस मुबाई के फ्रंट कैमरे से वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वाइस की कॉलिटी भी आपके सामने है और कैमरे का रिजल्ट भी आपके सामने है और स्टेबलिटी भी आप देख सकते हैं कि काफी अच्छी जो है वो स्टेबलिट करा थो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दें क्यूंकि चैनल के उपपर भी बहुत कुछ आने स्वाला है तो स्टेटुने और यह मुपाल के देनगा से पिक्चर ली गई है only पर वीडियो के अंदर थोड़ा साम जूम करके भी देख लेते हैं कि कहां तक जो है इसकी पिक्चर को जो है वो किलियर दिखा रहा है कितना जूम जो है वो किलियर दिखा रहा है और कितना जूम यह मुबाइल जो है वो कर सकता है वीडियो को यह थी रियर कैमरे से नॉर्मल वीडियो रिकॉर्ड करता है यहां पर आप देख सकते हैं कि घर के अंदर सोलर प्लेट से कुछ लगी वी हैं टंकी के पास और यह इस मुबाइल क्या 48 मेगा पिक्सल के कैमरे का रिजल्ट है वैसे एम आई की तरफ से पहले भी कैमरा के जो रिजल्ट है वह काफी अच्छे रहा हैं पहले भी एक्सिरियंट जहें वह औफी अच्छा रहा है इसके कैमरा के वह बहुत जादा नेश्मों आम तरह पर जो डिवाइस के बहुत dodसे हैं कुछ पिक्चर जहेंबहें का सभी से अंदाज़ा हो जाए नाइट में केमरे के रिजल्ट आपके सामने है यह फ्रंट केमरे से नौर्मल मोड के अंदर पिक्चर ली गई है यह नाइट का रियर केमरे का रिजल्ट है यह नाइट में नौर्मल मोड के अंदर पिक्चर ली गई है और यह नाइट मोड के अ और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दियेगा, नेक्स वीडियो में बहुत जल्द मिलने वाले हैं, अपना बहुत ख्याल रखें, टेक कियर.